Welcome back to my channel code 24। मैं हूं सादिक और मैं आज आप लोगों के लिए लाया हूं एक नया tutorial. और हमारा जो ये C programming का कोर्स चल रहा है, इस कोर्स को कंटिन्यू करते हुए इस प्रोग्रामिंग वीडियो में हम लोग आज सीखने वाले हैं C programming के एप्लीकेशन के बारे में। प्रीवियसली जितना भी सारा हम लोगों ने वीडियो देखा वो सारा वीडियो में सिर्फ कॉन्सेप्ट के बारे में बताया गया था और C programming को हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं और उसके अंदर क्या-क्या होता है वो सारा कुछ हम प्रीवियसली वीडियो में डिस्कस किए थे। और इस वीडियो में हम लोग आज एप्लीकेशन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और इसके साथ ही साथ आप लोगों को भी कुछ टास्क दिया जाएगा ताकि उसको आप लोग परफॉर्म करके नेक्स्ट वीडियो में आ जाओ। प्रीवियसली जितना भी सारा वीडियो है अगर आप लोगों ने मिस कर दिया तो अभी जाके उस playlist को चेक कर लीजिए और सारा वीडियो को आप लोग देख के फिर आ जाइए, क्योंकि देखिए इस वीडियो में पुराना जितना भी सारा कॉन्सेप्ट है वो सारा कुछ यूज होने वाला है। इसलिए आप लोग चैनल पे जाके इस playlist को बुकमार्क कर लीजिए और इसको एज ए नोट के हिसाब से आप लोग यूज कर सकते हैं, क्योंकि देखिए आप लोग बिगिनर्स हो और कभी भी आप लोग ये कॉन्सेप्ट भूल सकते हो। तो इसीलिए क्या होता है कि डायरेक्टली आप लोग अगर playlist पे जाके वीडियो को एक्सेस कर लेंगे तो सारा कुछ याद आ जाएगा और आप लोग अच्छा से उसको कर पाओगे। अगर आप लोग इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अगर आप लोगों के अंदर सीखने का भूख है ना तो ये चैनल आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। और देखिए मेरा जितना भी सारा एक्सपीरियंस है वो सारा कुछ मैं आप लोगों के साथ फ्री ऑफ कॉस्ट शेयर करता हूँ और इसीलिए आप लोग घर बैठे बैठे सारा कुछ जान के फिर एक प्रो लेवल प्रोग्रामर हो सकते हैं। तो आज हम लोग करने वाले हैं addition of two numbers. तो इसके लिए हम लोग डायरेक्टली चलते हैं Replit पे। तो हम लोग ओपन कर लेंगे गूगल क्रोम, इस करूंगा Replit डॉट कॉम। ये मेरा ये Replit खुल गया है। अभी हमारा जो कोर्स चल रहा है सी फुल कोर्स, यहाँ पे जाके फिर मैं एक नया रिपल क्रिएट कर लेता हूँ और हमारा टेम्पलेट रहेगा सी और मैं यहाँ पे देता हूँ लेक्चर जीरो सेवन, ठीक है, और मैं इसको क्रिएट कर लेता हूँ। देखिए हमारा जो भी टेम्पलेट है C programming का वो हमारा क्रिएट हो गया है। देखिए बेसिक C programming का जो टेम्पलेट है वो आ चुका है। हमें अभी प्रिंट एफ हेलो वर्ल्ड वाला नहीं चाहिए तो इसको हम लोग रिमूव कर देते हैं। अभी देखिए हमें क्या करना है, दो नंबर को ऐड करना है। तो दो नंबर का ऐड करने के लिए हमें पहले दो नंबर चाहिए। तो दो नंबर क्या होगा, पहले हम लोग उसको डिसाइड कर लेते हैं कि इंट ए एक नंबर है, उसके बाद फिर बी एक नंबर है, ठीक है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे दो नंबर को इनिशियलाइज कर लिया। दोनों नंबर, दोनों नंबर का जो डेटा टाइप है वो इंटीजर टाइप है, इनिशियलाइज कर लिया, मतलब कि हम लोग ए एंड बी को यूज़ कर सकते हैं। ए एंड बी को कुछ वैल्यू देके उसको असाइन करना है। तो हमें क्या देना है, पहले हम लोग ए को कुछ वैल्यू देते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पे फोर दे देते हैं एंड बी को हम लोग क्या देंगे, बी इक्वल टू हम लोग यहाँ पे थ्री दे देते हैं। अभी दो Variable को दो नंबर दे दिया। हमें और एक Variable यहाँ पे ले लेना है जो कि है रिजल्ट, मतलब जो दो नंबर होगा ए एंड बी उसको हम लोग ऐड करके रिजल्ट पे स्टोर करेंगे। अभी देखिए यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं, रिजल्ट लिख के इक्वल टू साइन दे के हम ए प्लस बी करने वाले हैं।
तो अभी क्या होगा, जो ए एंड बी होगा ना, ये दो नंबर ऐड होकर जाके रिजल्ट पे स्टोर हो जाएगा, ठीक है। अभी रिजल्ट पे स्टोर हो गया तो हम क्या करेंगे, अभी रिजल्ट को प्रिंट आउट करेंगे। प्रिंट एफ फंक्शन को यूज़ करेंगे। अभी सिर्फ यहाँ पे हम लोग एक स्ट्रिंग प्रिंट कर देते हैं, द एडिशन इज परसेंट डी, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पे कॉमा देके हमें क्या लिखना है, रिजल्ट लिख देना है। तब अभी हम लोग इसको रिजल्ट लिखेंगे तो हमारा जो भी रिजल्ट का वैल्यू होगा यहाँ पे वो आके यहाँ पे प्लेस हो जाएगा। और हमारा प्रिंट एफ पे जब हम लोग इसको रन करेंगे तो क्या कैसा आना चाहिए, the addition is four plus three seven हो जाना चाहिए, मतलब द एडिशन इज सेवन, ठीक है। इसको हम लोग रन करके देखते हैं। देखिए यहाँ पे आ चुका है द एडिशन इज सेवन। अगर हम लोग ए का वैल्यू चेंज करते थे, मतलब यहाँ पे हम लोग फाइव ले लेते हैं, तो यहाँ पे हमारा रिजल्ट एट आना चाहिए। तो इसको हम लोग रन करके देखते हैं, देखिए यहाँ पे हमारा वैल्यू जो है वो एट आ चुका है। तो ये सिंपल सा एक एप्लीकेशन है एडिशन का। अगर हम लोग चाहें तो इसको सब्सट्रैक्शन भी बना सकते हैं। यहाँ पे हम लोग सिर्फ इसको माइनस कर देंगे और एडिशन के जगह पे हम लोग यहाँ पे सब्सट्रैक्शन लिख देंगे, ठीक है। तो इसको हम लोग अभी रन करेंगे तो देखिए यहाँ पे हमारा सब्सट्रैक्शन आ रहा है टू, मतलब कि ए माइनस बी, यहाँ पे five minus three is equal to two आ रहा है। तो ये बहुत ही सिंपल सा प्रोग्राम है। अगर आप लोग चाहे तो मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं और उसके साथ डिवाइड भी कर सकते हैं, मॉड्यूलो भी इसका निकाल सकते हैं। देखिए आप लोग कैलकुलेटर यूज़ करते हो, लेकिन कैलकुलेटर के अंदर क्या प्रोग्राम है वो तो आप लोग यूज़ नहीं करते हो ना। तो आप लोग प्रोग्रामर हो, लेकिन प्रोग्रामर क्या करता है, एप्लीकेशन बनाता है, यूज़ कौन करता है, मतलब जिसको टेक्निकल नॉलेज नहीं हो, जो प्रोग्राम नहीं जानता है वो इस प्रोग्राम को यूज़ करने वाले हैं। तो उसको दिमाग में रखते हुए आप लोगों को कुछ ऐसा बनाना है ताकि जो भी यूज़र आए उसको अगर टेक्निकल नॉलेज नहीं हो, प्रोग्रामिंग का नॉलेज नहीं हो, फिर भी उसको वो यूज़ कर सके, ठीक है। तो फाइव एंड थ्री ये आपका फिक्स्ड वैल्यू हो रहा है, मतलब इसको आप लोग चेंज नहीं कर सकते। जब इस प्रोग्राम को कंपाइल करके कुछ सॉफ्टवेयर वगैरह आप लोग बना देंगे तो क्या होगा कि ये फाइव एंड थ्री ये फिक्स्ड रहेगा, मतलब यूज़र इसको चेंज नहीं कर सकता है। तो इसीलिए प्रोग्रामिंग को कुछ ऐसा बनाना है ताकि यूज़र आए, यूज़र आने के बाद यूज़र अपना खुद का वैल्यू दे, उसके बाद यूज़र को रिजल्ट मिल जाए और रिजल्ट लेके यूज़र चले जाए। ए है, ए का वैल्यू जो फाइव हमने डाला है तो इसका फिक्स नहीं रखना है, इसको हम लोग यूज़र डिपेंडेंट बनाना है, मतलब ये जो वैल्यू होगा ये यूज़र से ले लेगा। तो इसको हम लोग यूज़र कैसे बना सकते हैं, अभी देखिए हम लोग यूज़र से लेने वाले हैं, नहीं इसको हम लोग रहने देते हैं और एक इंटीजर हम लोग डिफाइन करते हैं यूज़र से इनपुट लेने के लिए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम लोग एक्स कर लेते हैं, फिर हम लोग वाई ले लेते हैं, यहाँ पे हम लोग इसको इसका जेड ले लेते हैं रिजल्ट के लिए। यहाँ से जो है इसको हम लोग लिख देते हैं फिक्स्ड वैल्यू, अभी यहाँ से जो हम लोग करेंगे इसको हम लोग लिख देते हैं यूज़र इनपुट। देखिए ये जो डबल स्लैश है इसको कमेंटिंग बोला जाता है। तो लास्ट वीडियो में कमेंटिंग के बारे में थोड़ा बहुत मैंने एक्सप्लेन किया था। यूज़र से लेने के लिए ना पहले हम लोग को यूज़र को बोलना पड़ेगा कि देखिए आप मुझे कुछ वैल्यू इनपुट के हिसाब से दीजिए, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना है, हमें एक प्रिंट एफ लिखना है। प्रिंट एफ हमें क्या लिखना है कि बोलना है कि इंटर, इंटर फर्स्ट वैल्यू, ठीक है, इंटर फर्स्ट वैल्यू। उसके बाद हमें क्या करना है, वो जो वैल्यू देगा यूज़र उसको हमें स्टोर करना है एक्स पे। तो उसके लिए हम लोग क्या फंक्शन यूज़ करेंगे, एक फंक्शन है जिसको हम लोग स्कैन एफ बोलते हैं। उस स्कैन एफ फंक्शन को हमें यूज़ करना है। परसेंट डी करके फिर हमें एम परसेंट एक्स लिख देना है। इसका मतलब ये हुआ ना कि जो भी इस प्रिंट एफ फंक्शन के बाद ये जो कंपाइलर है, ये कंपाइलर एक वैल्यू मांगेगा और वो जो वैल्यू हम लोग देंगे वो वैल्यू डायरेक्टली जाके एक्स Variable पे स्टोर हो जाएगा। इसका मतलब यही है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग एक न्यू लाइन लगा देते हैं ताकि नेक्स्ट वाला जो प्रिंट एफ है वो नेक्स्ट लाइन पे चला जाए, ठीक है। और वैसे ही हमारा सेकंड वैल्यू भी हम लोग लेने वाले हैं। तो देखिए सेकंड वैल्यू यहाँ पे हम लोग सिर्फ इसको एडिट करने वाले हैं, सेकंड वैल्यू। और बाकी स्कैनएफ का जो फंक्शन है वो सेम एज इट इज ऐसे ही रहेंगे, लेकिन सिर्फ हमें यहाँ पे y देना है। मतलब कि जो फर्स्ट वाला वैल्यू है वो x पे चले जाएंगे और सेकंड वाला वैल्यू जो होगा वो y के अंदर चले जाएंगे। अभी देखिए हमारा x एंड y मिल चुका है और अभी हम लोगों को क्या करना है, z equal to x plus y कर देना है। सिंपल, जैसे हम लोगों ने यहाँ पे a एंड b का वैल्यू प्री डिफाइन था हमारा, मतलब हम लोग ऑलरेडी इसको डिफाइन कर दिया था, उसके बाद फिर result is equal to a minus b हम लोग ने लिखा था। वैसे ही हमारा यहाँ पे x एंड y के अंदर वैल्यू लेने के लिए कुछ ऐसा प्रोसेस है, हम लोग ने इसको परफॉर्म कर दिया। अब Variable के अंदर एक्स वाई हमारा अभी आ गया है और एक्स वाई को हम लोग ऐड करके फिर जेड पे स्टोर करते हैं, ठीक है। सेमीकोलन देके इसको क्लोज करते हैं और हम अभी क्या करेंगे, जेड का वैल्यू को प्रिंट करके देखेंगे। जेड कैसे प्रिंट करेंगे, नॉर्मल ऐसे ही फंक्शन को यूज करेंगे, print f the result is क्या होगा, percent d, percent d inverted comma का अंदर में डालना है और उसके बाद फिर यहाँ पे हमारा z वैल्यू को लिख देना है। अभी देखिए ये जो प्रोग्राम है ये एक पैटर्न फॉलो कर रहा है। आप लोग अगर पैटर्न को देख पा रहे हैं, जैसे परसेंट डी देके मैंने यहाँ पे रिजल्ट को लिखा था इसलिए यहाँ पे रिजल्ट डिस्प्ले हो रहा था, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे परसेंट डी देके मैंने यहाँ पे z को डिस्प्ले कर रहा हूँ, मतलब यहाँ पे x प्लस वाई करके जो z है वो डिस्प्ले हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं एक न्यू लाइन लगा देता हूँ ठीक है, हमारा प्रोग्राम जो है वो अभी कंप्लीट हो चुका है, इसको हम लोग रन करके देखते हैं। देखिए ये जो पहला वाला वैल्यू है द सब्सट्रैक्शन इज टू, इस पर हम लोग कुछ चेंजेस नहीं किया है, तो डायरेक्टली ये प्रोग्राम वैसे ही एज इट इज़ रन हो रहा है। तो सेकंड वाला यहाँ पे आके जो यूज़र इनपुट वाला है वो यहाँ पे आके एक वैल्यू मांग रहा है। देखिए प्रिंटफ जब हम लोग ने लिखा इंटर फर्स्ट वैल्यू तो वो वाला यहाँ पे आ गया है और स्कैनएफ देखे percentage D address of X, जो ये स्कैनएफ फंक्शन है यहाँ पे आके प्रोग्राम रुक गया है, हमसे कुछ वैल्यू मांग रहा है। तो हम लोग अभी क्या देंगे, कुछ वैल्यू देंगे। तो ये वैल्यू क्या होगा, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे फाइव डाल रहा हूँ, ठीक है, मैं फाइव डाल के फिर एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे हमारा सेकंड वैल्यू मांग रहा है। प्रोग्राम इस लाइन पे आ चुका है और ये वाला जो लाइन है इसको प्रिंट कर चुका है और अभी सेकंड जो स्कैनएफ फंक्शन है यहाँ पे आके प्रोग्राम फिर से रुक गया है और हमसे दूसरा वैल्यू मांग रहा है। अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ इसको दूसरा वैल्यू दे देंगे। फॉर एग्जाम्पल हम लोग वाई का वैल्यू देने वाले हैं, फॉर एग्जाम्पल अभी टेन, ठीक है, टेन देके फिर हमको हम लोग इसको एंटर प्रेस करने वाले हैं। देखिए एंटर प्रेस करते ही द रिजल्ट इज फिफ्टीन आ चुका है, मतलब इस वाला जो प्रिंट स्टेटमेंट है ये एग्जीक्यूट हो गया है। The result is percent D Z, Z के अंदर जो x प्लस वाई करके जो वैल्यू है वो z के अंदर असाइन हो चुका है और उसके बाद फिर यहाँ पे ये z हमारा प्रिंट हो रहा है। तो देखिए कितना इंटरेस्टिंग है ना, यूज़र अब आया और यूज़र खुद का अपना वैल्यू डाला और जो भी उसका रिजल्ट है वो लेके वो चले गए। तो एग्जैक्टली यही प्रोग्राम कैलकुलेटर में भी रन होता है, जो आप लोग बाज़ार से ख़रीद के लाते हो उस कैलकुलेटर में ऐसे ही मतलब प्रोग्राम रहता है और आप लोग उसमें वैल्यू देते हो और सिर्फ इक्वल टू प्रेस करते हो और उसके बाद फिर आपको रिजल्ट मिल जाता है। तो कितना इंटरेस्टिंग है, देखिए आप लोग एक प्रोडक्शन लेवल चीज़ आप लोग यहाँ पे परफॉर्म कर रहे हो। देखिए मैं आप लोगों को कुछ Exercise देने वाला हूँ, कमेंट पे वो Exercise दिया हुआ रहेगा और Exercise जो भी आप लोग परफॉर्म करेंगे सारा कुछ आप लोग कमेंट पे मुझे भेज देना है। तो होपफुली ये वीडियो आप लोगों को क्लियर हो चुका होगा। तो नेक्स्ट हम लोग और भी इंटरेस्टिंग प्रोग्राम करने वाले हैं। तो ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों के साथ आप लोग शेयर भी कर सकते हैं इसको। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then this is Sadik signing off.